हेलो, मेरा नाम दलबीर है और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरे इस यूट्यूब चैनल का नाम indiantechnicalfarming है और आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें आज मैं आपको बताता हूँ
Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang. Bang, bang.
कि पानी की जांच कब और कैसे करें और पानी की जांच करवाते समय कौन-कौन सी सावधानी रखें जिससे पानी की जांच सही तरीके से हो। पानी की जांच, इसके बाद हम पानी की जांच करवाते हैं, जिससे हमें यह पता चल जाता है कि यह पानी कौन-कौन सी फसलों के लिए उपयुक्त है, जैसे कपास, धान, सब्जियां व अन्य फसलें। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से कम है तो यह सभी प्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त है। इसमें सभी प्रकार की फसलें उगाई जा सकती है। अगर पानी का पीपीएम एक हज़ार से ऊपर है तो हमें यह रिपोर्ट से पता चल जाता है कि यह पानी किन-किन फसलों के लिए उपयुक्त है व इसमें कौन-कौन सी फसलें उगाई जा सकती है। हमें जिस ट्यूबवेल या नलकूप का पानी की जांच करवानी है तो उसे चालू या शुरू कर दें। ट्यूबवेल या नलकूप के आधा घंटे चलने के बाद उसमें से एक पानी की बोतल भर लें। पानी की बोतल भरने के बाद उसके ऊपर अपना नाम, पिता का नाम, गांव का नाम, तहसील व जिला का नाम व मोबाइल नंबर अवश्य लिखें, जिससे यह पता चल जाता है कि पानी की जांच करवाने वाला व्यक्ति कौन है और उसका पता कौन सा है। आप पानी की जांच आप अपनी नज़दीक की लैब या चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार से करवा सकते हैं। चौधरी चरण सिंह कृषि विश्वविद्यालय हिसार से पानी की जांच करवाने की फीस नाममात्र केवल दस रुपये ही है। पानी का सैंपल देने के बाद आपको दो तीन घंटे के बाद या अगले दिन आपको पानी की रिपोर्ट प्राप्त हो जाती है। जैसे मैंने अपने पानी का सैंपल लिया था और उस और मैंने अपने पानी की जांच करवाई थी, उसकी रिपोर्ट इस प्रकार है। जैसे आपके द्वारा भेजा गया पानी सब प्रकार की फसलों के लिए अच्छा है। आपके द्वारा भेजा गया पानी धान व सब्जियों के अतिरिक्त सब फसलों के लिए उपयुक्त है। मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला, मत्स्य विज्ञान विभाग, चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार। हरियाणा में खारे पानी से सिंचाई के लिए सुझाव। क्रम संख्या, पानी की सी, भूमि की किस्म, फसलों की लवण सहनशीलता, वार्षिक वर्षा मिलीमीटर कम से कम, आवश्यक प्रबंध क्रियाएं। एक नंबर उत्तम पानी ईसी हज़ार से कम, सभी प्रकार की भूमियाँ, सभी फसलें।
वार्षिक वर्षा ढाई सौ एम एम फ़सल उगाने की सामान्य सिफारिश। कम लवणीय पानी ईसी एक हज़ार से दो हज़ार यथोपरी सहनशील व अर्ध सहनशील ढाई सौ यथोपरी। मध्यम लवणीय पानी ईसी दो हज़ार तक रेतीली से दोमट भूमिया अर्ध सहनशील ढाई सौ यथोपरी। ईसी दो हज़ार से ज़्यादा चार यथोपरी सहनशील ढाई सौ नहर के पानी के बराबर मिलाकर लगाई या बराबर मात्रा में फिर बारी बारी लगाई। मध्यम से अधिक लवणीय पानी ईसी चार हज़ार तक रेतीली दोमट बलुई बलुई दोमट अर्ध सहनशील साढ़े तीन सौ फ़सलें लगाने की सामान्य सिफारिश। ईसी छः हज़ार तक यथोपरी सहनशील साढ़े तीन सौ यथोपरी। ईसी छः हज़ार तक यथोपरी अर्ध सहनशील साढ़े तीन सौ। पलेवा नहर के पानी से करें, खरीफ में खेत खाली छोड़े, नहर के पानी के साथ मिलाए या बारी बारी से उपयोग करें। ईसी आठ हज़ार तक यथोपरी सहनशील साढ़े तीन सौ वार्षिक वर्षा एम एम यथोपरी। अधिक से अत्यधिक लवणीय पानी ईसी आठ हज़ार से बारह हज़ार तक रेतीली से दोमट मिट्टी। फ़सलों की लवण सहनशीलता रबी की केवल सहनशील फ़सलें वार्षिक वर्षा मिलीमीटर चार सौ खरीफ में खेत खाली छोड़े या वर्षा पर आधारित खेती करें। नहर के पानी से पलेवा करने की कोशिश करें। छः से आठ टन एकड़ या वर्ष गोबर की खाद का प्रयोग करें। यदि नलकूप का ही पानी है तो पलेवा दस सेंटीमीटर करें या वर्षा से सिंचित नमी पर बिजाई करें। सूखे में बिजाई और शीघ्र ही दो तीन दिन में सिंचाई करें। बीज की मात्रा बीस प्रतिशत अधिक करें। इसी बारह हज़ार से सोलह हज़ार तक यथोपरी यथोपरी पाँच सौ मिलीमीटर वर्षा यथोपरी। यदि खारे पानी में क्लोराइड या सल्फेट का अनुपात दो से अधिक है तो भूमि में फास्फोरस भी कम या मध्यम है। फास्फोरस के उर्वरक पच्चीस से पचास प्रतिशत तक अधिक मात्रा में करें। सुपर फास्फेट खाद को वरीयता दें। लवण संवेदनशील फ़सलें, दाल वाली फ़सलें, मूंगफली, धान, नींबू जाति के पेड़, आम, पपीता इत्यादि। लवण अर्ध सहनशील फ़सलें, बरसीन, ज्वार, मक्का, मटर, फालसा, तंबाकू, पत्ता गोभी, ब्रोकली, अनार, अमरूद। लवण सहनशील फ़सलें जौ, गेहूँ, सरसों, सनफ्लावर, कुसुम, सफोला, पालक, बाजरा, कपास, बेर, फालसा। औसत वार्षिक वर्षा तीस मिलीमीटर से कम सिवानी व सरसा। तीस से चार सौ मिलीमीटर सालावास, बेरी, टोहाना, हांसी, फतेहाबाद, हिसार, लुहानू, भिवानी, खोल व रूपनगर। चार सौ से पाँच सौ मिलीमीटर कैथल, गुला, राजौंद, जाटूसाना, पुहाना, तावड़ू एवं बावल।
पाँच सौ से छः सौ मिलीमीटर जींद, सोनीपत, गोहाना, झज्जर, रोहतक, पटौदी, महेंद्रगढ़, नारनौल, दादरी, रेवाड़ी, हथीना, हमीरपुर, सोहना व नूंह छः सौ से सात सौ मिलीमीटर, थानेसर, पानीपत, बल्लभगढ़, पलवल व फिरोजपुर, झिरका सात सौ मिलीमीटर से अधिक, कालका, पंचकूला, अम्बाला, नारायणगढ़, जगाधरी, करनाल एवं गुड़गांव। अगर ये वीडियो आपको मेरी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद।